नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि इंडिया ने रुद्रम मिसाइल का परीक्षण किया है सुखोई 30 एमकेआई से। ये एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है और ये टेस्ट सफल रहा। आज हम जानेंगे डिटेल के अंदर कि इसका रोल क्या होगा, इसके फीचर क्या है और क्या किसी अन्य फाइटर जेट जैसे कि मिराज या Tejas के साथ भी इसको Integrate करने का प्लान है। तो चलिए दोस्तों, इसी पर बात करते हैं, शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले बताना चाहूंगा कि ये मिसाइल है रुद्रम वन मिसाइल, जो कि एंटी रेडिएशन मिसाइल है। सुखोई 30 एमकेआई से इसका सफल टेस्ट किया गया है। तो ये इसलिए रुद्रम वन कहा जा रहा है क्योंकि इसके आगे के वर्जन भी आने हैं जिसके अंदर रेंज भी ज्यादा होगी और और भी फीचर होंगे। और दोस्तों, इंडिया का ये भी प्लान है कि इस मिसाइल को Mirage फाइटर जेट और Tejas फाइटर जेट के साथ भी Integrate किया जाएगा। मैक टू की स्पीड से लॉन्च की गई इस मिसाइल की स्पीड साउंड की स्पीड से दुगनी है और साथ ही ये हमारे देश को एक critical air to ground weapon देती है, जिसकी मदद से हम एनिमी के रडार और सर्विलियंस सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और दोस्तों, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है कि इंडिया ने एंटी रेडिएशन मिसाइल का परीक्षण किया है। ऐसा ही एक टेस्ट हमने जनवरी 2019 के अंदर भी किया था। इस मिसाइल को विकसित करने के पीछे हमारा लक्ष्य ये था कि युद्ध के समय पे हमें एक टैक्टिकल एयर सुपीरियोरिटी मिले और साथ ही इसकी फिजिबिलिटी स्टडी हमने 2012 के अंदर ही शुरू कर दी थी। और हमारा उस समय लक्ष्य ये था कि एक ऐसी मिसाइल को डिजाइन और कॉन्फ़िगर किया जाए जो पूरी तरह से इंडिजिनस हो। और इसके लिए डीआरडीओ को जरूरत थी कि वह बहुत सी क्रूशियल टेक्नोलॉजीज को डेवलप करे जिसके अंदर वाइड बैंड का पैसिव सीकर हो, मिलीमीट्रिक वेव एक्टिव सीकर हो, इसके अलावा ड्यूल पल्स प्रोपल्शन सिस्टम भी शामिल था। और यही काम डीआरडीओ ने किया और ये सारी चीजें उसने हासिल कर ली। और दोस्तों, जहां तक बात है कि मिसाइल काम कैसे करती है, ये इसके नाम से ही स्पष्ट है। ये एंटी रेडिएशन मिसाइल है, इसीलिए जो भी चीजें रेडिएशन एमिट करती हैं, यानी कि तरंगे छोड़ती हैं, उनको ये डिस्ट्रॉय कर देती है, चाहे वह दोस्तों कोई फायर कंट्रोल या सर्विलियंस रडार ही क्यों ना हो। और जहां तक दोस्तों इस मिसाइल की लेंथ की बात है तो ये 5.5 मीटर लंबी है, इसका वेट 600 किलोग्राम है। और दोस्तों इसे millimetre wave active seeker terminal guidance system के साथ लैस किया गया है। और दोस्तों ये मिसाइल काम कैसे करती है तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि इसके अंदर जो सीकर होता है वो आइडेंटिफाई करता है इसके टारगेट को और लोकेट करता है। और उसके लिए दोस्तों ये एक रेडियो फ्रिक्वेंसी पल्स छोड़ती है जो टारगेट के ऊपर जाके वापस बाउंस बैक करता है और उसी को फिर ये प्रोसेस करता है और उसकी रेंज और उसकी पोजीशन को देखता है और डिटरमाइन करता है और फिर उसके ऊपर हमला करता है। और जब ये मिसाइल ट्रेवल कर रही होती है टारगेट की तरफ, तब भी इसे टारगेट की जानकारी मिलती रहती है, इसे गाइडेंस और नेविगेशन मिलती रहती है इसके सेंसर्स के इनपुट से और इसके होमिंग सीकर टेक्नोलॉजी की वजह से, जो स्पेशली पैसिव होमिंग सीकर होता है। और इससे जो इनपुट मिलते हैं वो इसके ऊपर लगा एक ऑनबोर्ड कंप्यूटर सिस्टम प्रोसेस करता है और फिर एक ऑटो पायलट कमांड जनरेट करता है। और साथ ही दोस्तों इसे कंट्रोल करने के लिए, इसकी दिशा को डिसाइड करने के लिए इसके ऊपर जो सिस्टम लगता है वो इसे स्टीर करता है टारगेट की तरफ।
और अब दोस्तों हम देखें कि इस मिसाइल का हमें फ़ायदा क्या होगा। हमारे पास पहले से ही एयर टू एयर मिसाइल है। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात है जो दुश्मन की सरफेस टू एयर मिसाइल होती है या फिर जो उसका एयर डिफेंस सिस्टम होता है, उसकी वजह से हमारे फाइटर जेट को काफ़ी ज़्यादा खतरा होता है। जैसा कि हमने बालाकोट एयर स्ट्राइक के दौरान भी देखा था, लेकिन उस समय हमारे फाइटर जेट की कैपेबिलिटी और हमारे पायलट्स की कैपेबिलिटी की वजह से हमें कोई नुकसान नहीं हुआ। लेकिन दोस्तों ऐसा खतरा होता है, खासकर अगर हम चाइना के साथ युद्ध करें तो उसने अपने एयर डिफेंस सिस्टम लगा दिए हैं। तो ऐसे के अंदर दोस्तों जब ये एंटी रेडिएशन मिसाइल होगी तो हमारे फाइटर जेट इजीली किसी भी दुश्मन के एरिया के अंदर जा सकते हैं, क्योंकि अब हम उनके एयर डिफेंस सिस्टम को इजीली डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और दोस्तों आपको बताना चाहूंगा कि दुनिया की पहली एंटी रेडिएशन मिसाइल जिसका नाम A G M forty five Shrike है, इसे अमेरिका ने डेवलप किया था और तब से अब तक दोस्तों इसके कई अपग्रेडेड वर्जन भी आ चुके हैं। इसके अलावा रशिया और ब्राजील ने भी खुद की ही एंटी रेडिएशन मिसाइल डेवलप की है और अभी दोस्तों इंडिया है, इंडिया ने भी इस मिसाइल को डेवलप कर लिया है। और इस मिसाइल की रेंज 100 से 250 किलोमीटर बताई जाती है। लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इंडिया के पास अकेली ये ही मिसाइल नहीं है, India already Russia made K H thirty one P anti radiation missile को इस्तेमाल करता है। अब दोस्तों इसके आगे क्या प्लान होगा तो मैं बताना चाहूंगा। पहले तो इस मिसाइल की रेंज को आगे और ज़्यादा बढ़ाया जाएगा और इसके अलावा इसके और भी टेस्ट हो चुके हैं, हालांकि आज का टेस्ट सफल रहा है। और दूसरा प्लान है इसको मिराज फाइटर जेट और Tejas फाइटर जेट के साथ में जोड़ने का। और बेसिकली दोस्तों अगर हम बात करें तो इसे Tejas एम के टू के साथ में जोड़ा जा सकता है, क्योंकि अभी Tejas एम के वन है उसके अंदर अभी बहुत से फीचर आने हैं, लेकिन जो Tejas एम के टू होगा उसके अंदर एम के वन के भी फीचर होंगे और जो हमने और टेक्नोलॉजी डेवलप की है वो भी उसके साथ में आएगी। और इसके अलावा दोस्तों हमने जब ब्रह्मोस मिसाइल को सुखोई थर्टी एम के आई के साथ में Integrate किया था तो तब से ही दोस्तों हमारे पास ये कैपेबिलिटी आ गई है कि किसी भी मिसाइल को अगर हमारे फाइटर जेट के साथ Integrate करना है तो उसके अंदर हमें कोई बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती। केवल इतनी दिक्कत होती थी कि अगर वह दूसरे देश की मिसाइल है तो हमें कई बार सोचना पड़ता था कि हमें इजाज़त मिलेगी या नहीं, या उसके अंदर बहुत सी उन देशों की कंडीशन भी रखनी पड़ती है। लेकिन अभी ऐसा नहीं है, तो जल्द ही इसे मिराज और Tejas फाइटर जेट के साथ Integrate भी कर लिया जाएगा। धन्यवाद, जय हिंद।